नमस्कार साथियों, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों, आज अपन बात करेंगे क्यू एन ए सीरीज में आपने कुछ कमेंट किए थे, उसके आंसर देने की कोशिश करूंगा गल्फ से रिलेटेड। जी हाँ साथियों, तो आज गल्फ में सऊदी से रिलेटेड बात करेंगे, तो उसमें कुछ भाइयों ने क्वेश्चन किए, तो चलिए शॉर्टली तरीके से अपन शुरुआत करते हैं। मोहम्मद याकूब बोलते हैं, सर सऊदी अरबिया में इक्कीस साल का होने के जस्ट बाद वीज़ा नहीं लगता क्या? मतलब कि वहाँ इक्कीस साल रिक्वायरमेंट होती है और किसी भी जॉब के लिए तो वहाँ इक्कीस साल तुरंत बाद जा सकते हैं क्या? देखिए भाई, सऊदी में इक्कीस साल की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आप अठारह साल के बाद में अप्लाई कर सकते हैं गल्फ में, तो आप जा सकते हो। आपको ये नहीं कि इक्कीस साल बाद ही जा सकते हैं, अगर किसी ने बोला है तो बिल्कुल गलत बोला, वो कुवैत पे लागू होता है। कुवैत में मिनिमम एज इक्कीस साल आपकी होनी चाहिए। अरशद शेख बोलते हैं, सर आगे उन्नीस साल का तो नहीं, एज उन्नीस साल का तो नहीं चलेगा, मैं जाना चाहता हूँ पर मेरी उम्र उन्नीस साल है, जा सकता हूँ या नहीं सर? भाई बिल्कुल आप जा सकते हो, उन्नीस साल अठारह साल के बाद में आप मेच्योर हो जाते हो। ये तो अपनी इंडियन गवर्नमेंट का भी रूल है कि भाई अठारह साल के बाद आप मेच्योर हो जाते हो, यानी खुद का फैसला खुद कर सकते हो, इसमें आपको कानूनन अड़चन नहीं आ सकती, माँ बाप का भी हक हट जाता है। अठारह साल के बाद में आप अपना खुद निर्णय ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बिल्कुल आप अप्लाई करें, कोई आप, आपको आसानी से वर्क परमिट वीज़ा मिल जाएगा। युद्धवीर राणा बोलते हैं, सर गल्फ कंट्रीज में इमिग्रेशन क्लियरेंस इसी अप्रूवल लेटर किधर से मिलता है? भाई इमिग्रेशन क्लियरेंस का मतलब ही सीधा सीधा हो गया, इमिग्रेशन से मिलेगा। अगर आप दसवीं पास नहीं हो, आपके पासपोर्ट में कोई प्रॉब्लम है, आपको इमिग्रेशन क्लियरेंस करवाना है तो इमिग्रेशन अप्लाई करना पड़ेगा, वहाँ से दस से पंद्रह दिन का जो टाइम लगेगा उसके बाद आपका क्लियरेंस मिल जाएगा आपको। सौरभ अली बोलते हैं, सर मेरी चेस्ट पे पॉक्स की निशान है तो मेडिकल में फिट होगा? भैया आपके चेस्ट पे पॉक्स के निशान है तो सीधी सी बात है, एक्सरे में दाग आएगा। नॉर्मली लैंग्वेज में बोलते हैं ना, एक्सरे में दाग आ गया, छाती में दाग आ गया, तो इम्पॉसिबल है भैया, आपकी दिक्कत होएगी, तो आप इन्वेस्ट पैसा न करें तो आपके लिए ठीक होगा। अदन खान बोलते हैं, भाई वीज़ा कितने दिन में स्टाम्प हो जाता है? देखिए वीज़ा का अलग अलग प्रोसेस हर कंट्री का अलग अलग होता है। बात करते हैं गल्फ के रिलेटेड, तो गल्फ में वीज़ा एक तो आने के बाद स्टाम्प होता है, ये एक पासपोर्ट लगवा दिया फिर कितने दिन में होगा। अगर वीज़ा मान लीजिए कुवैत का, सऊदी का आपके पास आ गया है तो कम से कम पंद्रह दिन से बीस पच्चीस दिन का टाइम लग जाता है, पच्चीस दिन के अंदर अंदर आपका वीज़ा स्टाम्प हो जाता है। ठीक है भाई। इजमाल हक बोलते हैं, कतर में विजिट टू वर्क परमिट कर सकते हैं क्या? बिल्कुल भाई, कतर में आप विजिट टू वर्क कर सकते हैं। कतर का सिस्टम यही है, सत्तर से अस्सी परसेंट लोग यहाँ से विजिट में जाके वहाँ परमिट करवाते हैं, तो बिल्कुल आप विजिट टू वर्क कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। प्रमोद कुमार जी बोलते हैं, सर कतर में कौन सी लैंग्वेज यूज करते हैं? हिंदी, इंग्लिश, पंजाबी और अरबी। Explain near about all Indian use in Hindi. मेरे कहने का मतलब वहाँ पे नेशनल लैंग्वेज क्या है सर, पता करके बताइए। देखिए गल्फ आता है कि अरब कंट्री, ठीक है, अरब कंट्री खाड़ी कंट्री बोल सकते हैं, तो सीधी सी बात ये अरबियन लैंग्वेज वहाँ पे चलेगी, वहाँ की नेशनल लैंग्वेज अरबियन है, ठीक है।
उसके बाद में सेकंड नंबर पे इंग्लिश आती है। बाकी हिंदी तो अपना है ही, तो हिंदी वहाँ पे है तो हिंदी नॉर्मली में मिल जाती है। बाकी फर्स्ट नंबर पे अरबियन लैंग्वेज आएगी, सेकंड में इंग्लिश आएगी, फिर अपनी भाषा इसमें आएगी। एक भाई एक बोलते हैं पनवार जक्सन जी, सर बचपन में मेरी आंख में कैंची लग गई थी और उस आंख से मुझे कम दिखाई देता है, क्या दुबई में मुझे जॉब पे ले जाया जा सकता है या वीज़ा लग सकता है नहीं लग सकता? देखिए कंडीशन ये करता है, कैंची में आपकी कैंची आंख में लग गई वो ठीक है, कम दिखाई देता है, यानी आपका अगर इंटरव्यू जो जहाँ पे आपका मेडिकल होता है वहाँ पे आपको कुछ दिखाते हैं वो शीशे में, अगर उसमें आपका क्लियरेंस हो जाता है, मतलब बराबर आपको दिखता है, तो चश्मा का कोई रोल नहीं होता, बिल्कुल आप जा सकते हैं। आपको बिल्कुल दिखाई नहीं देगा तो आप मेडिकल अनफिट आंखों में हो सकते हो, आप वो ट्राई कर लीजिए। साजी शेख बोलते हैं सर एक्सकावेटर ऑपरेटर में जॉब के बारे में कुछ बताएं, जिसकी कौन सी कंट्री में ज़्यादा अच्छी सैलरी मिलेगी और कितना स्कोप है वगैरह, इस जॉब के लिए क्या मेरी हेल्प कर सकते हैं। देखिए भाई, पहली बात तो बता दूं, एक्सकावेटर जॉब में अगर आपके पास इंडियन लाइसेंस है तो सिर्फ और सिर्फ सऊदी के सऊदी के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। सऊदी अरबिया आपके पास ओनली मात्र ऑप्शन है कि यहाँ से आप जाओ, वहाँ इंटरव्यू कंपनी में जाओगे, फिर आपको इंटरव्यू होगा, फिर आपका लाइसेंस बन जाएगा तीन महीने के अंदर, चार महीने के अंदर, वही एक प्रोसेस है। इंडियन लाइसेंस से सऊदी अरबिया के अलावा कोई कंट्री में डायरेक्टली जॉब नहीं मिलेगा आपको। इनडायरेक्टली आप जाके वहाँ लाइसेंस बनवा सकते हो, एक अलग इश्यू है। बाकी गल्फ में और कोई कंट्री ऐसी नहीं है सऊदी को छोड़ के। सऊदी में यहाँ से डायरेक्ट मान लो आप एक्सकावेटर ऑपरेटर हैं तो यहाँ से वहाँ जाए, आप इंटरव्यू में अगर पास हो गए तो आपका लाइसेंस कंपनी बना देगी, बाकी इसके अलावा ऑप्शन नहीं है। इरफान अली बोलते हैं सर नमस्कार, सऊदी अरबिया में लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस बनाने की मिनिमम एज क्या होगी? देखिए सऊदी अरबिया में अगर आप यहाँ से जाते हैं ड्राइवरी के जॉब में, वहाँ आपको कंपनी तीन महीने तक गाड़ी नहीं देगी, ये नोट करें, तीन महीने तक गाड़ी नहीं देगी। चाहे तो कंपनी आपको बिठा के रखे, चाहे कंपनी आपको दूसरा काम करवाए, चाहे आपको ड्राइवर के साथ रख दे, ड्राइवर ही आपको स्टीयरिंग हाथ में नहीं मिलेगा जब तक आपका लाइसेंस नहीं बन जाता। 18 साल के बाद आप लाइसेंस वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया जैसा ही रूल वहाँ पे है, वहाँ पे कंडीशन बाउंडेशन नहीं है कि आप 21 साल 25 साल होने के बाद ही लाइसेंस अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपने साढ़े अठारह उन्नीस साल की उम्र में वहाँ गए, उसके बाद कंपनी तीन महीने के अंदर आपको लाइसेंस बनवा देगी। ये प्रोसेस होता है सऊदी अरबिया का। तो साथियों बिल्कुल शॉर्टली तरीके से मैंने वीडियो बताने की कोशिश की है, फिर भी आपका कोई कमेंट है तो आप कर, नीचे लिख दें, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले। हर रोज ऐसे टॉपिक पे नए नए वीडियो आते रहते हैं, जिससे जब भी आप विदेश से रिलेटेड जाएँ तो ये वीडियो आपके साथ काम आ सके, जिससे आप धोखाधड़ी का शिकार होने से बच सके। जय हिंद, वंदे मातरम।